माननिये मुख्य मंत्र जी असलाम वालेकूं शलाम वालेकुल वालेकुल कलीद का तिवहार था और कल रक्षा बंधन दी है तो इस लिहाँ से मैं आपसे EDT और रक्षा बंधन का उपहार तोनों मांगने आए हैं मैं शाहनगना नगीना मेवाद की रहने वाली हूं प्रीजी मैं आपसे मेवाद की मेहिलाओं की शिक्षा के बारे में बात करना चाहूंगी मुझे लगता है कि मेवाद में अभी लड़क्यों की शिक्षा पर बहुत काम करना बाती है हमारे यहाँ पर लड़कियों को एक गायरे में रहकर ये पढ़ने की इचाज़त दी जाती है कम विक्सित होने के कारण और आंधनी भी कम होने के कारण दूर से सरकारी कॉलेज और प्राइवेट कॉलेजन्स में पढ़ाना बहुत मुश्किल हो रहा है हमारे यहाँ पर लड़कियों के लिए केवल दो ही सरकारी कॉलेज है मैं आपसे निवेधन करती हूँ कि सरकार मेवात में लड़कियों के लिए कॉलेज ही नहीं विश्व विद्यालेंग खोलने का प्रयास करे, ताकि लटकियों को ना केवल डिगरी कोर्सिस, बनकि प्रोफेशनल कोर्सिस के बी शिक्शा들 हैं हो सके. खर्याना के उजबर भविष्शे के लिए लड़के में ही लड़कियों, दोनों का शिक्षा उत्थान होना जरूरी है, अपर मैं आपसे निवेदन करती हूँ, कि मेरे जरिये से रखी गई, मिवाद के बाद पर बहुत परमाया जाए, शुक्तियां शायंग खान, बहन बहुत था अपने एक अच्छा विशय, आज के इस कारकम में पूछा है, जो नू जिला है, जिसको मिवाद जिला भी कहते हैं, ये हर्याना का एक पिछला जिला है, ये सब को पता है, आपको भी पता है, हमको भी पता है, और इस पर ध्यान के बल हमारा ही नहीं है, बलके देश के प्रधारमंत्री जी का भी इस पर ध्यान है, क्योंकि देश के अंदर जो एक सो पंदरा जलो के एक लिस्ट बनाई गई है, जो जिनको एस्परेशनल डिस्टिक्स कहा गया है, उसमें नू भी एक है, जब इसकी सूची दो साल पहले गोशित होई थ तो हमारा स्थान इसमें बहुत आखिर में आ रहा था, लेकिन इन सब डिस्टिक्स में स्टेट की गवर्मेंट ने, प्रधेश सरकार ने काम करने थे, उसमें हमने शिक्षा पर भी काम किया, स्वास्त पर भी काम किया, रोजगारत पर भी किया, ऐसी बहुत विवस्था हैं यह हमने उसमें चालो की परिणाम सुरूप शिक्षा तो नहीं लेकिन स्वास्त के मामले में उन सब 115 जिलों के अंदर हमारा संप पहला स्थान भी हुआ बीच में हलांके यह जो assessment है यह हर महीने होती है महीने के महीने दर्जा प्राप्त होता है तो बीच में एक समय से अब है कि सारी वेवस्ताओं पर हमको परिवर्तन का जो दर है वो पहला भी मिला है हमें इसका संतोष है लेकिन जाए तक शिक्षा की बात है शिक्षा में भी हमने शिक्षा के सस्थान तो बहुत बनाये हैं स्कूल भी हैं कॉलेज भी हैं लेकन वहां की डॉप आउट की दर ये बहुत ज्यादा थी खासकर के लड़कियों की वहां के समाज में भी पढ़ाने का जो एक सिलसला शुरू होना चाहिए उनकी जो रुची बननी चाहिए उसमें भी पैदा करना पढ़ेगा कि अपने बच् जिने की एक विवस्ता बनी रहती है बेजें मदरसों में शिक्षा कराएं हमको आपती नहीं है लेकन मदरसों के साथ-साथ जो आज आधनिक शिक्षा जिसकी जरूरत है जिसमें विज्ञान भी है जिसमें मेधेडिक भी है जिसमें इंगलिश भी है जिसमें बाकी भाशाय भी हैं और जो शोशल यानि इशूज हैं उनको धानमे करते हुए इन विश्वों पर भी पढ़ाना बहुत जरूरी है स्कूलों की संक्या हमारी प्याप्त है वहाँ पर मिवाद ज्वेल्पन अजनसी के माध्यम से स्कूलों के अंदर शिक्षा दी जा रही है वहाँ मेडिकल कॉलेज भी जैसा आपने देखा वहाँ पर है पॉल्टेक्निक कॉलेज भी वहाँ पर है तो शिक्षा दीर दरे बढ़ रही है और जैसा आपकी जानकरी के लिए मैंने अभी बताया एक college जो 10 मेंने कल गोशना करने हैं उसमें एक college फिरोजबूर जिरका एक private college वहाँ पहले से है लेकिन सरकारी school फिरोजबूर जिरका में भी कल उसकी गोशना हो जायेगी बहुत जल्दी उसका भी हम काम शुरू कर देंगे तो हम चाहते हैं शिक्षा, स्वास्त, वहाँ का विकास, वहाँ पानी की समस्या को कैसे हल करना वहाँ अपराद भुरित्ती भी ज़्यादा है उसको भी ठीक करना क्योंकि मेवाज जिला हमारे सब जिलों में थोड़ा पीछे है इसको कैसे मुख्य धरा में लाना आज प्रतिव्यक्ति आए हमारी मेवात की नूजले की सबसे कम है पास लगता सिमाई लगती है गुरगावाजला उसकी हरियाना में सबसे ज़्यादा है तो दुनों कंट्रास्ट हैं इसको दूर करने के लिए हमने वहाँ यंग उफिसल भेजे हैं अब वहाँ जो के कठनाईयां काफी पहले से लोगों को आती थी तो जो सरकारी करमचारी है वहाँ जाता नहीं था आज सरकारी करमचारी भी वहाँ जाने लगे हैं शिक्षा व्याख में तो हमने ये कहा कि जो वहाँ जाकर नोकरी करेगा उसको 10% हम ज़्यादा तनखा देंगे यानि नूजले में नोकरी करने वाले को हरियना का कहीं का जो विक्तिवा जाता है उसको 10% सेल्डी ज़्यादा देते हैं ताकि वहाँ जाकर के रुची से पढ़ाए और वहाँ पर अब मुझे संतोश इस वात का है कि बहुत लोग नोकरीयों में आने लग गए हैं पिछले दुनों में कलर्क सी नोकरी लगी तब ही वहाँ आगए जूनियर इंजिनियर वहाँ आए है तो ऐसी सब नोकरीयों में मेवात का परदर्शन दिरे दिरे बढ़ रहा है यह और आगए कैसे बढ़े इसकी चिंता जिसे आपने की हम्भी कर रहे हैं उसमें मूल भूत, शिक्षा, स्वास्त और अनीमिया जैसी जो बिमारिया है वहाँ बच्चों और महिलाओं में जदा है उनको भी अनीमिया की कमी उसको दूर करने के लिए हम अभ्यान चला रहे हैं और मैं आशा करता हूँ कि नो जिला बहुत जल्दी हरियाना के सभी जलों के बराबर मुक्यदाना में आ जाएगा